चैन स्टुडेंट यह जो मेरे हाथ में आप इस वक्ट फाइल देख रहे हैं जो ट्रास्परेंट फॉर्म में है और फॉट पेजिस इसके अंदर है यह है हमारे एनायस स्टुडेंट्स के ट्विटर मार्क्स एसाइन्मेंट जिने हम TMA बोलते हैं और यह TMA होते हैं जो हर ए उसे Questo किस तरे के से सही बनाया जाता है च्या-kया इस पने धियान में रखती चैहिए और क्या वतियां नहीं चाहिए तो हाग कि हमारे स्टूडियों में बने रही है हमारे संथ हम आपको इसकी फुरी पूरी चान करी देचिए चले स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं कि देखे स्टूडेंट यह है हमारा सब्सक्राइब करता है और अपको हर समजेट के ऐसे चैक को प्रोवाइब करते हैं जिसका आंसर आपको अपनी टैट्स बूक या स्टेडी मेट्या से ढूर के इसमें लिखना होता है उस 6 कोशन के खार बात रहती है जहने कोशन नमपर 1 रहता है तो उसके उसके दो कोशन के पार्ट रहते हैं A पार्ट और B पार्ट आपको ऑप्शन दिया जाता है कि आप A या B इन दोलों में से कोई एक आंसर आप लिख सकते हैं ऐसे ही कोशन नमपर 2 भी रहेगा जिसमें आपका A पार्ट बी पार्ट रहेगा उसका भी आप अंसर लिख सकते हैं तो यानि कि आपको 12 कोशन वापे दिया होगे लेकिन आपको करने 6 ही कोशन होते हैं और जो कोशन का अंसर आप लिख रहे हो वो कोशन आपको इसमें मेंचन कर रहे हैं सबसे पहले मैं यहां पर बात कर लेता हूँ कि कैसे हम लोगों को तयारी करनी है सबसे पहले आपको थिस तरीके के आपको पेजिस ले देलेने हैं और विख यह बनाने के लिए मातरी 10 से 15 पेजिस की ज़रुद्ध पढ़ पढ़ती है आप इसमें अगर हम आपको दिखाएके तो इससे पहले तो स्टूरेट ने आपको मेंचन किया है कि अपना यहाँ पर subject दिया है जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ यह subject मॉंचिन किया है कि यह subject कोन सा है जो तो च्तरयके से आप अपने 66 qnes के आंसर नीड और व्टीन स्तरयके से यहां पर लिखती है मेरा एक situation रही है कि better होगा अगर आप question को black pen से लिखते हैं और answer को blue pen से लिखते हैं तो एक दोनों ही color different होने की वेज़े से separately नजला जाता है कि answer कोन सा है और question कोन सा है टीक्चर के लिए easy हो जाता है और impressive होता है फिर जब आपके pages को तयार कर लेते हैं तो इसका कोई आपको practical file नहीं बलकिन आपको इस तरीके का एक transparent folder खरीद लेना है transparent folder भी easily आपको stationery shop मिल जाएगा इस transparent folder की खासबाती होती है इसके पीछे के plastic की stick दिया होता है तो हमें क्या जबना होता है हमको यह folder open करके और जो भी हमने pages बनाये हैं इन pages को इस folder में इस तरीके से stick करके लगा दिना है और फिर यह जो प्लास्टिक की stick दिया है यह आप सभी कुछे जानते हैं इसमें बताने का बहुत कुस नहीं है लेकिन इस तरीके से पीछे लगने के बाद यह attach हो जाता है और यह किसी तरीके से study center में submit होता है तो यह हमारा होता है tutor marks assignment और 6 पीटों का या 6 questions का यह दुरूर होता है लेकिन tuition marks assignments के marks बहुत जादा important role play करते हैं हमारी percentage को इंग्रूप करने में तो इसको ध्यार भूरुवग बनाईए अगर आप किसी भी session के tuition marks assignment बना रहे हैं और अगर आपको salt tutor marks assignment के जुरूरत है तो हमारे दिये गए नंबर में सिब्बग कर सकते हैं हम आपको यह आपके WhatsApp पर प्रोवाइब करने के salt यह में किसी भी session का पुछी हो तो यह होता है हमारा tutor marks assignment तो यह थी मेरी आज की जानकारी अगर आपको अच्छे लगे हो तो हमारे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें ताकि इस तरीके की सारी जानकारी आप तक मैं पहुचाता रहूं तब तक किने बाइबाइब धन्यवाद जैए